Hello friends, welcome to crazy GK trick. तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम Indian Polity की 10 क्वेश्चन सीरीज को आगे बढ़ाते हुए इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक भारतीय संविधान सभा के एमसीक्यूज को यहां पर डिस्कस करने वाले हैं। लास्ट वीडियो में हमने भारतीय संविधान के संवैधानिक विकास को डिस्कस किया था और वहां से जो एमसीक्यूज पूछे जा सकते हैं उनको दो पार्ट में पढ़ा था। इस टॉपिक को भी हम दो पार्ट में ही पढ़ने वाले हैं। आज के इस वीडियो में हम संविधान सभा के गठन और Cabinet Mission से जो एमसीक्यूज पूछे जा सकते हैं उन पर डिस्कस करेंगे और नेक्स्ट वीडियो में हम संविधान सभा की कमिटीज और संविधान सभा के समय जो अंतरिम मंत्रिमंडल का गठन किया गया था उसके एमसीक्यूज को नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो बिना देर किए सेशन को शुरू करते हैं। अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक और शेयर नहीं किया है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। आइए सबसे पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो देखिए, भारत की संविधान सभा गठित करने का आधार क्या है? यहां पर नॉर्मली जो क्वेश्चन पूछा गया है उसका मतलब है कि संविधान सभा का जो गठन है इनमें से किस कमेटी के आधार पर किया गया था या किस कमेटी की अनुशंसा पर किया गया था। तो देखिए, हम थोड़ा सा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड देखते हैं। ब्रिटेन का भारत पर शासन था और भारतीय काफी समय से उन्हें उनसे डोमिनियन स्टेट की मांग कर रहे थे, लेकिन अंग्रेजों ने भारतीयों की इस मांग पर कभी भी ध्यान नहीं दिया। अब डोमिनियन स्टेट मांग मांग कर जब भारतीय परेशान हो गए तो 1929 में कांग्रेस का जो लाहौर अधिवेशन हुआ था उसमें कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज मतलब टोटल इंडिपेंडेंस की मांग की। आगे चलकर अंग्रेजों ने हालांकि इस पर भी ध्यान नहीं दिया, लेकिन 1939 में सेकेंड वर्ल्ड वॉर शुरू हो गया और भारतीयों को अपने पक्ष में करने के लिए अंग्रेजों को समझ में आया कि भारतीयों को कुछ तो देना पड़ेगा। तब वो 1940 में अगस्त प्रस्ताव लेकर आते हैं और भारत को डोमिनियन देने की मांग करते हैं, मतलब स्वीकार कर लेते हैं भारत की डोमिनियन स्टेट की मांग को, लेकिन इंडियन जो थे उस वक्त डोमिनियन स्टेट को नकार देते, बोलते अब हमको पूर्ण स्टेट चाहिए, मतलब फुल फ्रीडम चाहिए हमको, है ना, टोटल इंडिपेंडेंस चाहिए, अब हमको डोमिनियन स्टेट नहीं चाहिए। आगे चलकर क्रिप्स मिशन आता है 1942 में, कहीं ना कहीं वो भी डोमिनियन की ही बात करता है, तो कांग्रेस जो थी वो क्रिप्स मिशन को भी नकार देती है। आगे चलकर 1945 में जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर खत्म हो जाता है तो ब्रिटेन का सिनेरियो बदलता है और वहां पर क्लीमेंट एटली की सरकार आ जाती है जो कि लेबर, लेबर पार्टी की एक गवर्नमेंट थी। अब क्लीमेंट एटली भारत में सत्ता हस्तांतरण या फिर पावर, जो पावर्स थी उनका ट्रांसफर करने के लिए जो संभावनाएं तलाशने लगते हैं और Cabinet Mission को 1946 में भारत भेजते हैं। अब Cabinet Mission 1946 में भारत आता है और इसकी सिफारिश पर, इस कमेटी की सिफारिश पर भारत में संविधान सभा का गठन किया जाता है। तो कभी भी क्वेश्चन ऐसा आ जाए कि भारत में संविधान सभा का गठन किस कमेटी की सिफारिश पर किया गया है, तो Cabinet Mission प्लान की सिफारिश पर, जो कि फरवरी 1946 में गठित किया गया था और मार्च 1946 में यह भारत आया था। तीन सदस्यीय कमेटी थी। आंसर बी हो जाएगा।
Cabinet Mission की सिफारिश पर भारतीय संविधान सभा का गठन किया गया था। इजी याद रखिएगा, Cabinet Mission के अध्यक्ष का भी पूछे जाते हैं, सर पैथिक लॉरेंस इसके अध्यक्ष थे। 1946 में इस कमेटी का गठन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, आगे देखते हैं। भारतीय संविधान सभा की ड्राफ्टिंग कमेटी मतलब प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो देखिए, भारतीय संविधान सभा में भारत के संवैधानिक सलाहकार बी एन राव थे। भारत के संवैधानिक सलाहकार थे। उन्होंने भारत के संविधान निर्माण का एक ड्राफ्ट तैयार किया, जिसके आधार पर भारत के संविधान का निर्माण किया जाएगा। एक ड्राफ्ट तैयार कर देते, प्रारूप तैयार कर देते बी एन राव। अब उस प्रारूप की जांच करने के लिए, उस प्रारूप में क्या-क्या, आ, एलिमेंट्स जुड़े हुए हैं उनकी जांच करने के लिए प्रारूप समिति या ड्राफ्टिंग कमेटी का गठन किया जाता है और इसके अध्यक्ष बनाए जाते हैं डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष थे। सात सदस्यीय कमेटी थी। अध्यक्ष हमेशा पूछे जाते हैं, काफी अगर कभी भी कमेटी से, संविधान सभा में कमेटी से क्वेश्चन आता है तो सबसे ज्यादा क्वेश्चन यही पूछा जाता है। संविधान सभा में ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष कौन थे? तो बी आर अंबेडकर। और यह कमेटी कितने सदस्य थी? सात सदस्य थी। आगे हम इसकी डिटेल में भी बात करेंगे, तो अभी हम आंसर ले लेते हैं। आंसर सी यहां पर सही हो जाएगा। भारतीय संविधान सभा में प्रारूप समिति के अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। चलिए आगे आ जाते हैं। यहां पर हमें प्रारूप समिति के बारे में पता चलता है, ड्राफ्टिंग कमेटी। तो ड्राफ्टिंग कमेटी का जो गठन किया गया था 29 अगस्त 1947 में किया गया था। अध्यक्ष आपको पता चल गया भीमराव अंबेडकर। नॉर्मली अध्यक्ष ही पूछे जाते हैं। सदस्य संख्या पूछी जा सकती है, सात इसकी सदस्य संख्या थी। और कभी-कभी क्वेश्चन ऐसा भी आ जाता है कि इनमें से कौन ड्राफ्टिंग कमेटी का सदस्य नहीं था, लेकिन इस क्वेश्चन का आंसर देने के लिए हमें इनके सदस्यों के बारे में पता रखना पड़ेगा। तो ड्राफ्टिंग कमेटी के अध्यक्ष को मिलाकर टोटल सात सदस्य थे। एक अध्यक्ष हो गए। सदस्यों में एन गोपाल स्वामी अयंगर पहले हो गए, सेकंड अल्लादी कृष्णा स्वामी अयंगर दूसरे हो गए, सेकंड थर्ड कन्हैया लाल माणिक लाल मुंशी तीसरे मेंबर है, सैयद मोहम्मद सादुल्ला, एन माधव राव और डीपी खेतान। ये छह सदस्य हमको देखने को मिलते हैं भीमराव अंबेडकर के अलावा ड्राफ्टिंग कमेटी में। ओके, अब क्या होता है आगे चलकर ड्राफ्टिंग कमेटी जब काम कर रही थी तो 1948 में डीपी खेतान की अपने पद पर रहते हुए मृत्यु हो जाती। तब इनकी जगह ड्राफ्टिंग कमेटी में टी कृष्णामाचारी को सदस्य बनाया जाता है आगे चलकर। तो इनको भी याद रखिएगा कि कौन, किन की मृत्यु हो गई थी, ड्राफ्टिंग कमेटी में कौन सा ऐसा मेंबर था जिनकी मृत्यु हो गई थी, तो वो डीपी खेतान थे, है ना। इनकी मृत्यु के बाद फिर टी कृष्णामाचारी को ड्राफ्टिंग कमेटी का मेंबर बना लिया जाता है आगे चलकर।
Clear? I hope drafting committee समझ में आ गई होगी, अध्यक्ष समझ में आ गया होगा और इनका वर्क क्या था वो भी आपको पता चल गया होगा। आगे बढ़ने से पहले आप सभी को बहुत ही इंपॉर्टेंट एक अपडेट देता हूं फ्रेंड्स। देखिए, Crazy GkTrick के Root Application पर आप सभी के लिए SSC की एक टारगेट बेस शुरू हो चुकी है और SSC सीजीएल का नोटिफिकेशन भी आ चुका है, तो ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं, ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप Root Application पर जाकर प्ले स्टोर से इसको डाउनलोड कर लीजिए, वहां पर जाकर आप क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हैं। ऑफ आप डिस्काउंट के लिए PSSCJ नाम का कोड लगाइए, आपको वहां पर 500 रुपीज का ऑफ भी, डिस्काउंट भी मिल जाएगा। और अगर आप इंडिविजुअली मुझसे पॉलिटी पढ़ना चाहते हैं तो मेरी भी लाइव क्लासेस Root Application पर ही आपको मिल जाएगी, वहां पर जाकर आप मेरी पॉलिटी की क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हैं। ओके, आई होप अपडेट अच्छा लगा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन हमको एग्जाम में कैसा देखने को मिल सकता है। तो देखिए, संविधान सभा के चुने हुए स्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो देखिए, संविधान सभा की जो फ्रेंड्स सबसे पहली बैठक हुई थी वो हुई थी 9 दिसंबर को और सन था 1946। 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की सबसे पहली बैठक होती है और उस बैठक में क्या करते हैं कि सीनियरिटी के आधार पर जो सबसे वरिष्ठ होता है उसके आधार पर एक अध्यक्ष चुनते हैं, लेकिन वो टेम्पररी स्पीकर होते हैं, मतलब आप बोल सकते हैं अस्थायी अध्यक्ष होते हैं, और वो बनते हैं सच्चिदानंद सिन्हा। तो पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो आपको यह मिल जाता है कि संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी? तो संविधान सभा की पहली बैठक हुई थी 9 दिसंबर 1946 को। ओके, संविधान सभा की पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को होती है और पहले अस्थायी अध्यक्ष बनते हैं पहली बैठक में सच्चिदानंद सिन्हा, डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। आगे चलकर 2 दिन बाद 11 दिसंबर, डेट याद रखिएगा, दोनों ही डेट काफी इंपॉर्टेंट है। 11 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की दूसरी बैठक होती है और पहले स्थायी अध्यक्ष के रूप में चुने जाते हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। संविधान सभा के पहले स्थायी अध्यक्ष बनते हैं दूसरी बैठक में। पहली बैठक में पहले अस्थायी अध्यक्ष बनते हैं कौन? सच्चिदानंद सिन्हा। तो सच्चिदानंद सिन्हा संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष थे, बाद में स्थायी अध्यक्ष परमानेंट स्पीकर बनते हैं राजेंद्र प्रसाद या डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो आपको आंसर मिल जाता है क्योंकि यहां पर स्थायी अध्यक्ष पूछा गया है, तो आंसर सी हो जाएगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद दूसरी बैठक में। इंपॉर्टेंट है, दोनों डेट भी पूछी जाती है और दोनों स्पीकर भी पूछे जाते हैं।
आई होप समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं। इन व्यक्तियों में से कौन Cabinet Mission का सदस्य नहीं था? तो देखिए, Cabinet Mission की अगर हम बात करते हैं तो मैंने आपको वहां पर उसका अध्यक्ष तो पहले ही बता दिया था, क्योंकि इंपॉर्टेंट इसलिए भी है Cabinet Mission क्योंकि Cabinet Mission की सिफारिश पर ही भारतीय संविधान सभा का गठन किया गया था, इसलिए काफी इंपॉर्टेंट है। तो एक एक चीज, एक एक फैक्ट वहां से पूछा जाता है। Cabinet Mission के अध्यक्ष पैथिक लॉरेंस थे। दो सदस्यों में स्टेफोर्ड क्रिप्स और ए बी अलेक्जेंडर, ये दो सदस्य हो जाते हैं और पैथिक लॉरेंस इसके अध्यक्ष हो जाते हैं कमेटी के। तो कौन शामिल नहीं था पूछा गया है, तो विलियम वुड Cabinet Mission में शामिल नहीं था, आंसर ए। अगर थोड़ा सा हम शॉर्ट में Cabinet Mission को और जानना चाहें तो आपको यह भी पता होना चाहिए, जैसा कि हमने पहले बात की थी कि जन, आ, सॉरी, फरवरी 1946 में Cabinet Mission का गठन किया जाता है और मार्च 1946 में Cabinet Mission भारत आता है। कब? मार्च 1946 में। अध्यक्ष पैथिक लॉरेंस, दो अन्य सदस्य में ए बी अलेक्जेंडर और Stafford Cripps. Okay, Cripps mission के समय ये अध्यक्ष है, Cabinet Mission के समय ये सदस्य। तो Cabinet Mission का अध्यक्ष पैथिक लॉरेंस, दो सदस्य ए बी अलेक्जेंडर और स्टेफोर्ड क्रिप्स। इस वक्त ब्रिटेन के राजा थे जब स्टेफोर्ड, जब पैथिक लॉरेंस के नेतृत्व में Cabinet Mission भारत आया। इस वक्त ब्रिटेन के राजा थे जॉर्ज सिक्स, 1936 में बने थे और ऑलमोस्ट 52 तक ये अपने पद पर रहे थे। और ब्रिटेन के इस वक्त प्रधानमंत्री, जैसा कि हमने बात की थी, क्लीमेंट एटली, जो कि लेबर पार्टी के थे, लेबर पार्टी की गवर्नमेंट थी। 1945 से लेकर 1950, अ, 1951 तक क्लीमेंट एटली ब्रिटेन के प्रधानमंत्री रहते हैं। तो कभी क्वेश्चन ऐसा भी आ जाए कि भारत के आजादी के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? क्लीमेंट एटली। किस पार्टी गवर्नमेंट थी? तो लेबर पार्टी की गवर्नमेंट थी। तो हमारे लिए यहां पर क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो इंपॉर्टेंट है वो Cabinet Mission है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। संविधान सभा के समक्ष प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने रखा था? तो देखिए, संविधान सभा के सामने जो उद्देश्य प्रस्ताव रखा गया था वो रखा था जवाहरलाल नेहरू ने। क्योंकि आप जानते हैं पहली बैठक 9 दिसंबर को हुई थी, अभी हमने बात की थी। दूसरी बैठक 11 दिसंबर 1946 को हुई थी, है ना, 1946 है दोनों में। और इसके बाद तीसरी बैठक होती है दो दिन बाद 13 दिसंबर 1946। और 13 दिसंबर 1946 मतलब संविधान सभा की जो तीसरी बैठक थी, इसमें जवाहरलाल नेहरू ने उद्देश्य प्रस्ताव संविधान सभा के सामने रखा था। उद्देश्य प्रस्ताव ने संविधान सभा को संविधान निर्माण के लिए सिद्धांत दिए, जिसके आधार पर संविधान का निर्माण किया जाना था, है ना। तो 13 दिसंबर 1946 को जवाहरलाल नेहरू ने उद्देश्य प्रस्ताव संविधान सभा के सामने रखा, लेकिन इसको पास कर संविधान सभा द्वारा यह पास हुआ 22 जनवरी 1947 को। 1947 को रखा कब था? 13 दिसंबर 1946, और यह संविधान सभा के द्वारा पास किया गया या अपनाया गया 22 जनवरी 1947 को। यही उद्देश्य प्रस्ताव आगे चलकर भारतीय संविधान की प्रस्तावना बना, भारतीय संविधान की प्रियम्बल बना था। ओके, तो संविधान सभा के सामने उद्देश्य प्रस्ताव या प्रस्तावना का प्रस्ताव, बाद में यही प्रस्तावना बनी ना, तो उद्देश्य प्रस्ताव जवाहरलाल नेहरू ने रखा था संविधान सभा की तीसरी बैठक में। इंपॉर्टेंट है, इसको भी याद रखिएगा। क्लियर? चलिए आगे देखते हैं। भारतीय संविधान सभा में महिला सदस्यों की कुल संख्या कितनी थी? तो देखिए, भारतीय संविधान सभा का जब गठन किया गया था तो 389 मेंबर संविधान सभा में बनाए गए, जो कि भारत की जनसंख्या के आधार पर थे। 389 सदस्य संख्या में से 296 जो सीटें थी, 389 में से 296 सीटों पर इनडायरेक्ट इलेक्शन करवाए जाए, करवाए गए। ये वो सीटें जो कि ब्रिटिश प्रांतों से आती है, और जब इन पर इलेक्शन हुए तो 15 महिलाएं निर्वाचित होकर आती है टोटल। कितनी? 15। तो याद रखिएगा, भारतीय संविधान सभा में महिला सदस्यों की कुल संख्या कितनी थी? तो 15 थी। कितनी थी? 15। ओके, आंसर हो जाएगा आंसर डी। इजी क्वेश्चन है, ऐसा कोई टफ क्वेश्चन नहीं। आगे देखिए, भारतीय संविधान सभा की स्थापना की गई थी Cabinet Mission की सिफारिश पर। वैसे संविधान सभा की स्थापना जो थी है ना, वो की गई थी 6 दिसंबर को, 6 दिसंबर 1946 को स्थापना कर दी गई थी संविधान सभा की, लेकिन बैठक नहीं हुई, स्थापना कर दी है ना, शुरू नहीं हुई। अब यहां पर आपको पता है अगर 6 दिसंबर नहीं मिल रहा तो यहां पर शुरू होने की डेट दे रहा है, मतलब वो पहली बैठक से स्थापना मान रहा है। तो पहली बैठक कब? 9 दिसंबर 1946, अभी हमने बात की, उसके पहले की तो कोई डेट यहां पर समझ ही नहीं आ रही आसपास। तो आंसर बी, संविधान सभा की स्थापना अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन 9 दिसंबर 1946 को की गई थी। नॉर्मली उसके 3 दिन पहले ही संविधान सभा की स्थापना कर दी गई थी। ओके, चलिए आगे आते हैं। भारतीय संविधान की संरचना में निम्नलिखित में से किसका सर्वाधिक गंभीर प्रभाव पड़ा है? मतलब भारत का जो संविधान बना है ना, सबसे ज्यादा उस पर प्रभाव, इफेक्ट इनमें से किसका देखने को मिलता है?
ऑप्शन देखते हैं, ब्रिटिश संविधान का, संयुक्त राज्य अमेरिका मतलब यूएसए के संविधान का, आयरलैंड के संविधान का, या भारत सरकार अधिनियम 1935 का, है ना। तो भारतीय संविधान में अधिकतर जो प्रावधान है ना, अधिकतर जो एलिमेंट है ना, वो भारत शासन अधिनियम 1935 से लिए गए। जब ये एक्ट आया था ना, तो इस एक्ट में लगभग 320 से भी ज्यादा आर्टिकल थे, 10 से ज्यादा शेड्यूल थी, है ना। 320 से ज्यादा आर्टिकल थे, 10 से ज्यादा शेड्यूल थी, 14 से ज्यादा पार्ट थे, पार्ट में बटा हुआ था। कौन? 1935 का एक्ट। तो भारतीय संविधान को जब बनाया गया ना, तो अधिकतर भारतीय संविधान के एलिमेंट्स, अधिकतर आर्टिकल भारत शासन अधिनियम 1935 से ही लिए गए हैं, है ना। अधिकतर भारत शासन अधिनियम 1935 से इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में अडॉप्ट किए गए। आई होप आपको समझ में आया होगा, इजी था। अब यहां पर आप समझो कि 320 जो आर्टिकल थे ना, इन 320 आर्टिकल्स में से 200 से ज्यादा आर्टिकल्स 1935 के एक्ट से भारतीय संविधान में या तो कुछ चेंजेस किया गया या वैसे की वैसे ले लिए गए। ओके, तो किसका सर्वाधिक प्रभाव पड़ा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन पर? तो भारत सरकार अधिनियम 1935 का। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान की रचना के समय संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार कौन था? भारतीय संविधान की रचना के समय संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार, तो हमने शुरुआत में ही बात की थी, भारतीय संविधान का संवैधानिक सलाहकार थे बी एन राव। कौन थे? B N Rao. इन्होंने भारतीय संविधान का ड्राफ्ट तैयार किया और उस ड्राफ्ट पर विचार करने के लिए बाद में ड्राफ्टिंग कमेटी का गठन किया गया था, जिसके अध्यक्ष कौन थे? भीमराव अंबेडकर। इजी है ना। तो बी एन राव एक ऐसे व्यक्ति थे जो कि भारतीय संविधान सभा में संवैधानिक सलाहकार थे। ओके, तो आई होप आपको सभी क्वेश्चन आज हमने जो पढ़े हैं वो समझ में आए होंगे। एक एक क्वेश्चन की जितनी भी डिटेल है, जितनी भी रिलेवेंट डिटेल है, जो भी मैंने आपको बताई, उनको नोट करिएगा और ध्यान रखिएगा, क्योंकि क्वेश्चन हमको अधिकतर वहीं से ही पूछे जाने वाले। आई होप सेशन अच्छा लगा होगा। आई होप आपको सभी एमसीक्यूज यहां पर समझ में आ गए होंगे। इसके पार्ट सेकेंड को, मतलब कुछ और एमसीक्यूज जो कि संविधान सभा की कमिटीज और संविधान सभा में जो अंतरिम मंत्रिमंडल बनाया गया था वहां से पूछे जाते हैं, उन एमसीक्यूज को नेक्स्ट वीडियो में हम कवर करेंगे। आज के लिए बस इतना ही। एक बार फिर से अगर आपने वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि ऐसे इंटरेस्टिंग कंटेंट आपको इस चैनल पर इसी तरह मिलते रहते हैं। फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत।